Hello everyone, welcome back to your YouTube channel Success Guidance. I hope you all are doing great. आज हम पढ़ने जा रहे हैं दो कीवर्ड्स, इंडक्टिव और deductive methods. और इंडक्टिव और deductive मेथड में अगर आज तक किसी को कोई कंफ्यूजन रही है तो आज सब वो क्लियर हो जाएगी। चलो शुरू करते हैं। अ, जैसे कि आपको बहुत बेसिक फार्मूला याद होंगे मैथमेटिक्स के, जब आपने शुरू किया होगा तो क्या फार्मूले थे वो? Perimeter of rectangle, A and B, जिसमें लेंथ दी होती थी, और आपको अगर पूछा जाता था कि sum of the angles of a triangle, ये सब आपको याद है? कितना होता है sum of the angle of triangle is 180, and what is the formula for speed, distance, ठीक है, ये सब आपको याद होंगे। लेकिन आज जो टाइम है उसमें हम दो मेथड यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो कौन-कौन से मेथड है? फर्स्ट मेथड हम पढ़ने जा रहे हैं कि मिस्टर मनोज है, सिचुएशन है पहली कि मिस्टर मनोज है वो मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हैं क्लास सिक्स्थ में। एक दिन उन्होंने ज्योमेट्रिक कंसेप्ट पढ़ाया कि अगर दो sides of triangle are equal तो उनके अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे। तो उन्होंने क्या किया कि हर एक स्टूडेंट को एक आइसोसेलेस ट्रायंगल ड्रॉ करने को कहा। तो उसमें से तीन ट्रायंगल्स ड्रॉ करे जिसमें A B equal to A C था और जिसमें वो सिक्स सेंटीमीटर के ड्रॉ किए गए। सेकंड ट्रायंगल बच्चों ने ड्रॉ करा A B equal to A C जिसमें एट सेंटीमीटर था, and third one is A B equal to A C जिसमें टेन सेंटीमीटर था। फिर स्टूडेंट्स को कहा गया कि आप मेज़र करो कि उनके अपोजिट एंगल कितने आ रहे हैं, ठीक है। तो अब सिचुएशन दे दी, तो फर्स्ट ट्रायंगल के लिए, सेकंड ट्रायंगल के लिए, थर्ड ट्रायंगल के लिए अलग-अलग आपसे पूछा गया कि बी और सी कितने आ रहे हैं, बी और सी कितने आ रहे हैं, क्योंकि ए बी और ए सी तो तीनों में इक्वल है। अब देखो क्या हुआ, जब मेज़र करा स्टूडेंट्स ने तो उन्हें लगा, मतलब उन्होंने जो फाउंड करा कि अपोजिट एंगल जो है वो इक्वल आ रहे हैं हर एक ट्रायंगल में, ठीक है। तो उन्होंने इससे क्या कंक्लूड करा कि अगर दो साइड इक्वल है, स्टूडेंट्स ने क्या कंक्लूड करा कि अगर दो साइड इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल भी इक्वल आते हैं। तो ये कौन सा मेथड यूज़ करा मिस्टर मनोज ने? मिस्टर मनोज ने यूज़ करा है इंडक्टिव मेथड। कौन सा मेथड यूज़ करा है? इंडक्टिव। इसे कहते हैं मेथड ऑफ इंडक्शन। समझ पाए आप मेथड ऑफ इंडक्शन क्या है? कि जिसमें आप कंसेप्ट नहीं बता करके सिचुएशन दे के फिर आप बच्चों से कहते हैं कि कंसेप्ट निकालो या बताओ इसमें कौन सा कंसेप्ट लगा है, या फिर उसको जनरल कंक्लूजन बनाना, ठीक है। पर्टिकुलर से जनरलाइज होना, पर्टिकुलर सिचुएशन देने के बाद उसको जनरल कर देना। मतलब आपने एक, अ, ट्रायंगल ड्रॉ करा जिसमें दो साइड इक्वल थी और उसमें आपसे पूछा गया कि बताओ दो एंगल इक्वल है, आपने दिखा निकाल के देखा तो हाँ दो एंगल इक्वल है। फिर आपको दूसरा एक ट्रायंगल यूज़ करने के लिए कहा जिसमें उसकी, अ, एट एट सेंटीमीटर वाली थी, तो उसमें भी दो एंगल इक्वल आ रहे थे अपोजिट वाले। फिर एक और ट्रायंगल बनाया जिसमें टेन टेन सेंटीमीटर थी, उसमें भी दो ट्रायंगल अपोजिट वाले इक्वल आए। तो आपका एक जनरल कंक्लूजन बन गया कि हाँ अगर दो साइड इक्वल होती है तो उसके दो एंगल इक्वल होंगे अपोजिट वाले। A B equal to A C है तो बी इक्वल टू सी होगा, ठीक है जी। आपको समझ में आ रही है इतनी बातें?
अब क्या हुआ, अब दूसरी सिचुएशन है, ठीक है, इससे क्या पता चला, अब दूसरी सिचुएशन है आ, कि मिस मीना है, उन्होंने टीचिंग करना शुरू करा, ठीक है। तो उन्होंने क्या बताया पहले कि अगर दो साइड इक्वल होती हैं ट्रायंगल की तो उनके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं, समझे आप बात को। उन्होंने फिर एक्सप्लेन करा, रिलेशनशिप बताया कि अच्छा ठीक है, अगर दो साइड इक्वल होती हैं तो उनके दो एंगल इक्वल होते हैं। फिर उन्होंने बच्चों को ट्रायंगल बना के दिया जिसमें A B equal to A C था और एंगल ए दे दिया और कहा कि बी और सी फाइंड करो। अब बच्चों को जनरल आइडिया तो है कि बी और सी इक्वल है, तो वो क्या कर सकते हैं कि general sum of triangle is one eighty, seventy plus two x equals to one eighty, ऐसे करके दोनों एंगल फाइंड कर लेंगे। तो उन्होंने क्या करा, स्टूडेंट्स को फॉर्मूला अप्लाई करने के लिए दे दिया, ठीक है। स्टूडेंट फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं और प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। तो जिसमें जब बच्चे फॉर्मूले से जब बच्चे फॉर्मूले से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, डिडक्शन मेथड, ठीक है जी। In this method teacher use the established formula. इसमें कोई भी हमारा फॉर्मूला जो पहले से एस्टेब्लिश्ड है या कोई भी हमारा प्रिंसिपल है, जैसे सम ऑफ ऑल है, the sum of all angles of the triangle is one eighty, तो इसको क्या करते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व करने में यूज़ कर लेते हैं। तो इन प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, deductive मेथड, ठीक है। तो आज से आपको इंडक्टिव और डिडक्टिव मेथड्स में जो आपकी प्रॉब्लम थी I hope वो सॉल्व हो गई होगी। Thank you for watching.